नमस्कार चुनाव आज तक में आपका स्वागत है मैं हूँ कुमार अभिशेग इस वक्त उत्तरप्रदेश में दो चर्चा चल रही है एक जो अमेठी और रायबरेली का चुनाव है अमेठी और रायबरेली में क्या होगा क्या गांधी परिवार यहां से चुनाव इसमें इन दस में आथ सीटें अभी भी बीजेप्य के पास है और दो सीटें समाज़बादी सीट जहां से राम गुपाल्यादो के बेटे चुनावी लड़ है अक्षекियादो वसी बीजेपी ने जीत ली थी क्योंकि शित फुर्पाल्यादो तब लेकिन यहां से शियुपाल यादव के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं, आधित्यादव, और ये सीट भी इस बार बहुत कड़े मुकाबले में हैं, यानि कि समाजवादी पार्टी इस बार के इन दस सीटों में चार सीटों पर तो उनके परिवार के लोग लड़ रहे हैं, जिसमें मैनपूरी है, जिसमें बदाईू है, फिरोजाबाद है, ये ऐसी सीटें हैं, तीन सीटें, ये ऐसी हैं जिन पर परिवार के लोग लड़ रह रहें और ये तीनों सीटें बेहत कड़े मुकाबले में माना जा रहा है कि यहां पर समाजवादी पार्टी की स्थिति मजबूत है इसके अलावा बरेली में इस बार बीजेपी ने संतोज गंगवार का टिकट काटा है और कहा यह जा रहा है कि वहां पर नाराजगी ज्यादा हाला कि संतोज गंगवार बीजेपी के साथ बने हुए हैं लेकिन समाजवादी पार्टी ने हर सीट पर चातियों का समीकरण बिठाया है और यह इस पार बीजेपी को भारी पढ़ रहा है यानि कि कहीं भी वोटों का धुरूरी करन ना हो जाए हिंदू मुसलमान ना हो जा है ऐसे में द्रूविकरण इस चुनाव में दिखाई नहीं दे रहा है जो कि अमूमन ज्यादा कैंडिडेट देने पर हमेशा से हो जाया करता है जो लड़ाई है वो लड़ाई सीधी सीधी जो इस वक्त दिखाई दे रही है फतेपूर में कॉंग्रेस चुनाव लड़ रह है हाला कि जैवीर सिंग जो मंत्री है वो डिंपल यादों के खिलाफ चुनाव मैदान में हैं और वहां पर यह मजबूत लड़ाई दिख रही है एटा में इस बार समाजवादी पार्टी ने नया प्रयोग किया है और एटा में कल्यान सिंग के बेटे राजवीर सिंग और कि बीजेपी सुमिद्वार है उनने बहुत कडी टकّर मिल रही है बीजेपी के भीतर भी बहुत सारे लोग टिकटों के नहीं बदले जाने से नाराज है और यह भी चर्चा है कि बीजेपी अंदर खाने बहुत सारा बगावत झेल रही है यह तपार जहां पर इस बार कर सकती है और यह माना जा रहा है कि शियुपाल यादो और रामगोपाल यादो अपने बेटों को जिताने में उन्हों ने कोई कूर कसर नहीं छोड़ रखी है देखना यह है कि क्या समाजबादी पार्टी इस इस चरन के चुनाओं में अपनी टैली कितनी बढ़ाती है दूस से निकल करके आई कि न तो राहूल गांधी अमेठी लड़ने जा रहे हैं और नहीं प्रियंका गांधी राइबरेली लेकिन कॉंग्रेस के निता कह रहे हैं कि अमेठी से राहूल गांधी लड़ेंगे हाला कि यह बात अभी तक सामने नहीं आ पाई है कि क्या राहूल गां इसके लिए ये दोनों सीटें जीतना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि यहां पर बीजेपी ने अपनी तरफ से पूरा पूरी कह सकते हैं विशात विछार रखी है कि अगर गांधी परिवार यहां नहीं आता तो किस तरीके से चुनाओ लड़ना है दूसरी बात अगर गांधी परिवार से चुनाओ लड़ने कोई नहीं आता तो ये एक पार्टी के मनोबल पर भी बड़ा असर पड़ेगा कि आखिर राहुल गांधी ने आमेठी क्यों छोड़ दी गांधी परिवार ने राय बरेली क्यों छोड़ दी हलाकि कॉंग्रेस के निताओं को यकीन है कि राहुल कम से कम जरूर आमेठी लड़ेंगे खेर इंतजार करना होगा कि क्या कॉंग्रेस पार्टी इस पर फैसला करती है लेकिन बड़ा ही दिल्चस्प होगा लखनौ से कुमारा बिशेख चुनाव आज तक